so hello friends कैसे आप सब good evening और जैसा कि आप जानते हैं कि मैं blogging channel है मेरा और मैं blog बनाती हूँ तो काफ़े टाइम से मैं blog नहीं बना पा रही थी लेकि friends आज मैं आपके लिए कुछ नहीं लेकर आई हूँ तो देखे ये देखे मेरे nails मैंने कुछ से डिसाइन किये हुए है ये और मैं जैसे कि मैं आपको बताना चाहती हूं कि मैं सीख रहי हूं आज कल نیल आट और जो की सीख रही हूं मैं करने लगी हूं अब नील आट काफी अच्छा तो उसके कुछ डिसाइनस बैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप बना सकते हैं और बहुत इजली सीख सकते हैं तो जैसे कि आज कल मार्वल आर्ट चल रही है आपने सुना होगा तो वो मैं आपको बना कर दिखाने वाली हूँ आज आपको और बहुत थी फ्रेंड्स उसे बनाने का जो तरीका है बहुत ही जादा इजी है और जहां पर मैं जाती थी वहां पर उन्होंने मुझे इतना हाट बता है ना कि मेरी समझ बहार मुझे समझी नहीं आ रहा था यह के बना गया रही है मुझे तो लग रहा था सुनके ना जैसे वह बना रही थी और जैसे मैं देख रही थी तो मुझे लग रहा था कहीं नहीं कि यह पेड है और यह पेड़ के जो तनी होते हैं यह वो है मतलब इस टाइप से मुझे लग रहा था तो चलिए फिर मैंने लगाया अपना थोड़ा दिमाग और मैंने किया खुद से उसको डिजाइन तो मैं बताती हूं किस तरीके से आप बना सकते हैं तो यह देखिए हम मैं यह निल प कोड अपने ही लोंगी और जैसे कि आप जानते हैं कि मेरे पास क्यो और कराने के लिए मशीन नहीं है तो मैं ऐसी ही आपको बनातर दिखा देती है तो अब इसके पाद हम करेंगे दो कलर का यूज चो की आएगा एक ब्लैक शेट इसके उपर और दूसरा लोंगी मैं यह ल अब हमारा यह हो चुका है अब हम सेकिंड कलर अप्लाए कर लेते हैं जो की हमारा है यह यह शेट ब्लैक अब मैं इसी पर आपको मारवाट आर्ट बना कर दिखा हो गहीं हां जी तो सौरी फ्रेंड्स आगे थी मेरी कस्टमर जैसे कि आप जानते ही हैं मेरी शॉप है तो इसलिए तो मैं आपको दिखा देती हूँ यह देखिए यह मैंने दो दो नी तीन तरह की इसके उपर मैंने यह निल पिंट लगा ली है बेस दिया था मैंने ग्रीन कलर का और उपर से लगाई थी मैंने लाइट क्रीम और ब्लैक शेट तो अब मैं इसी से आपको याद करके दिखाती है तो यह देखिए कुछ नहीं करना है आपको सिर्फ यह और यह देखिए और यह हो चुकी है हमारी आर्ट जो की हुई है बहुत ही प्यारी और यह देखा होगा आपने काफी चल रहा है आज कर यह देखिए तो कैसी लगी आपको मेरी आज की वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में अब तक के लिए ब को अपने कुछ टीजाइं सो मैंने बनाया हुए थे यह देखिए एक टीजाइन यह है मेरा काफी अच्छा यह देखो यह अगर मैं इसको लगाऊंगी तो कुछ स्टाइब से यह आएगा फिर है मेरा सेकिंड लीप्स यह देखिए यह लीप्स है बहुत ही प्यारी पूश और फिर मैंने बनाया हुआ था कुछ पत्तियों का टीजाइन जो पूरा तीन शेट में यह आप देख सकते हैं इस पर कुछ यह देखिए फिर मैंने बनाया हुआ था एक डॉट डॉट वाला यह दिजाइन यह देखिए फिर मैंने बनाया हुआ था एक यह जो आज कल कुछ कुछ से डिजाइन मैंने की हुए है हाला कि इस स्क्रीन पर अच्छे नहीं दिख रहे हैं आप ऐसे देख रहे हैं आपको समझाएगा नेक्स वीडियो में जो मैं दिखाऊंगी पूरे प्रोपर रखके तब मैं दिखाऊंगे आपको